Hey hi everyone, आज के इस सेशन में हम साइंस का एक चैप्टर करने वाले हैं क्लास सिक्स का, जो कि है chapter number fifth, that is separation of substances. So इस क्लास का जो ओपनिंग होने वाली है वो आप सभी के लिए एक क्वेश्चन से स्टार्ट होने वाली है। आपको कमेंट सेक्शन में बताना है पीओपी की फुल फॉर्म क्या होती है और उसका फॉर्मूला क्या होता है। So try to answer this question. और आज का चैप्टर है सेपरेशन ऑफ सब्सटेंसेस, मतलब कि सब्सटेंस को हम सेपरेट कैसे कर सकते हैं, एक सब्सटेंस को दूसरे सब्सटेंस से हम अलग कैसे कर सकते हैं, वो हम देखने वाले हैं। डिफरेंट मेथड्स हैं जो कि साइंटिफिक टर्म्स में अलग-अलग नाम से जाने जाते हैं, बट जब आपको इनका पता चलेगा तो ये सारे जो साइंटिफिक टर्म्स है ये हमारे आसपास हम डेली बेसिस पे इनको करते रहते हैं। सो, काफ़ी इजी एंड सिंपल चैप्टर है, तो आपको एक बार ये टर्म्स जो हैं क्लियर होनी चाहिए कि इसका मीनिंग क्या होता है। दैट्स इट, इस चैप्टर में सिर्फ इतना ही है। सो, स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपने देखा होगा कई बार कि जैसे दाल वगैरह हमारी मम्मी जो है साफ़ करती हैं, दादी मम्मी जो भी होती हैं वो साफ़ करती हैं, तो दाल में क्या होता है, कई बार वो थाली में दाल लेके अपने चश्मे वश्मे लगा वगा के और सब कुछ उसमें से जो है डर्ट पार्टिकल्स या फिर स्टोन पार्टिकल्स निकालती हैं, तो उस चीज़ को हम बोलते हैं hand picking. So hand picking mainly किस चीज़ के लिए होता है, जिस सब्सटेंस में लार्ज साइज़ की मतलब बड़े साइज़ की इम्प्योरिटीज़ होती है ना, उसको हम हैंड पिकिंग मेथड के थ्रू रिमूव कर सकते हैं। सो इजी, बिल्कुल इजी पॉइंट था ये, आई होप आपको क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट इज थ्रेशिंग, ये आपको याद रखना पड़ेगा। मेनली क्वेश्चन क्या आता है कि किस प्रोसेस से हम सेपरेट करते हैं स्टॉक को, ग्रेन को स्टॉक से, मतलब जो गेहूं की स्टॉक्स होती है ना, गेहूं की बाल भी बोलते हैं, उसमें से गेहूं कैसे निकाला जाता है, तो सेपरेट करना गेहूं को, उस प्रोसेस को हम बोलते हैं थ्रेशिंग प्रोसेस। और ये आ, मशीन से भी होता है और हाथ से भी होता है। ऐसे जो बीट बाल जो होती है गेहूं के, उनको ऐसे मार मार के मार मार के भी गेहूं को सेपरेट किया जा सकता है। सो, इसी प्रोसेस को हम बोलते हैं थ्रेशिंग। याद रखना, क्वेश्चन डायरेक्टली आता है कि which process is use to separate grains from the stalks. So answer होगा थ्रेशिंग। नेक्स्ट, आपने कई बार देखा होगा एक छाछ टाइप होता है, ऐसे वो आयरन का होता है और उसको ऐसे ऐसे करके, लाइक फॉर एग्जांपल दिस, ऐसे ऐसे यूँ उसको शेक करते हैं और सामने से हवा चल रही होती है, ठीक है। तो विंड की हेल्प से जैसे गेहूं उसमें डाले हुए हैं, तो जो गेहूं में लाइटर पार्टिकल्स होते हैं ना, जो मतलब हैवी थोड़े जिनमें वेट कम होता है, तो वो जो पार्टिकल्स होते हैं वो हवा के साथ दूसरी डायरेक्शन में उड़ जाते हैं, मतलब वो वहाँ से निकल जाते हैं। और जो ग्रेन होते हैं जो कि हैवी होता है वो वहीं पे नीचे उसका ढेर लग जाता है। तो इस प्रोसेस को हम बोलते हैं विनोइंग प्रोसेस, मतलब कि हैवियर और लाइटर सब्सटेंस को सेपरेट करना किसकी हेल्प से? विंड की हेल्प से। सो क्वेश्चन डायरेक्टली पूछा जाता है कि विंड की हेल्प से जब हम हायर और लाइटर पार्टिकल्स को सेपरेट करते हैं तो उस प्रोसेस को क्या बोलते हैं? विनोइंग प्रोसेस बोलते हैं। और काफ़ी इजी है, इसमें खुद विन आ रहा है, मतलब विन मतलब विंड। सो आपको याद होना, हो, हो जाना चाहिए। विनोइंग जो है एक ऐसा प्रोसेस होता है जिसमें हम हैवियर पार्टिकल्स को सेपरेट करते हैं लाइटर पार्टिकल्स से by the help of wind. और ये मोस्टली कौन यूज़ करता है? जो किसान होते हैं, फार्मर्स होते हैं, वो इस प्रोसेस का यूज़ करते हैं। सो आई होप आपको ये पॉइंट भी क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट प्रोसेस हम चलते हैं सिविंग। अब आपने विनोइंग देखा, काफ़ी इम्प्योरिटीज़ हमने यहाँ पे रिमूव कर दी, बट कुछ इम्प्योरिटीज़ बाद में भी रह जाती है। फॉर एग्जांपल आपने गेहूँ थे, ठीक है, गेहूँ को पीस लिया, आटा बन गया उसका। अब आटा बनने के बाद आप क्या करते हैं, जैसे आटा लगाने से पहले आटा जब हम भिगोते हैं तो हम छन्नी में से छानते हैं, तो जो फाइन जो आटा होता है ना, बिल्कुल फाइनर पार्टिकल्स जो होते हैं आटे का, वो तो नीचे परात में चला जाता है, ठीक है, और जो बाकी जो बूर बुरादा बचता है ना वो ऊपर छलनी में रह जाता है। तो इसीलिए इस प्रोसेस को हम बोलते हैं सिविंग प्रोसेस। और ये किस लिए होता है? ये मोस्टली होता है कि जब दो डिफरेंट साइज़ की सब्सटेंसेस होते हैं, एक बहुत ही ज़्यादा पतला छोटा होता है, एक बहुत ही ज़्यादा मोटा होता है, तो ऐसे पार्टिकल्स को रिमूव करने के लिए हम सीविंग प्रोसेस का यूज़ करते हैं। और आप देख लीजिएगा, ये हम आटा भिगोते हैं और आटा छानते हैं, उसमें ये यूज़ होता है मोस्टली। फिर नेक्स्ट हम देखते हैं ईवेपोरेशन। ईवेपोरेशन क्या होता है? ईवेपोरेशन होता है जब वाटर जो है वेपर में कन्वर्ट होता है, उस प्रोसेस को हम बोलते हैं ईवेपोरेशन, वाष्पीकरण होना। अब आपको ध्यान क्या रखना है, वाष्पीकरण जो है ये कैसा फिनोमेना है? ये एक सरफेस फिनोमेना है। कैसा फिनोमेना है? सरफेस फिनोमेना है, क्योंकि ये किसी भी टेम्परेचर पे हो जाता है। इसके लिए स्पेसिफिक नहीं होता है कि इतना टेम्परेचर होगा तभी इवेपोरेशन होगा, किसी भी टेम्परेचर पे इवेपोरेशन का प्रोसेस स्टार्ट हो जाता है और वाटर को वेपर में कन्वर्ट कर देता है। और इस प्रोसेस को जो है नेचर में आ, हमारा नेचुरली कहाँ पे यूज़ होता है, ये होता है समुद्र में। जब समुद्र में जब पानी उठता है तो उसके थ्रू जो नीचे सॉल्ट बचता है, तो हम इवेपोरेशन प्रोसेस का यूज़ करते हैं सॉल्ट की फॉर्मेशन में। सो, ये था इवेपोरेशन प्रोसेस। दो पॉइंट इंपॉर्टेंट याद रखिएगा, बुक में नहीं मिलेंगे आपको। इवेपोरेशन एक सरफेस फिनोमिना है और ये किसी भी टेम्परेचर पे हो जाता है, any temperature. Okay, I hope आपको ये क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट हम देखते हैं कंडेंसेशन।
आपको सबसे पहली चीज़ क्या करनी है कंडेंसेशन समझने से पहले, आप कोई भी बोतल निकालना, ठीक है, ठंडी बोतल पानी की, और उसको एक ग्लास में डालना। आपको थोड़ी देर बाद क्या लगेगा, जो ग्लास होता है, ग्लास की जो आउटर कवरिंग होती है ना, उसके साइड ड्रॉपलेट्स इकट्ठे हो जाते हैं। अब वो ड्रॉपलेट्स, क्वेश्चन आपके लिए ये है कि वो कहाँ से आते हैं, वो ग्लास के अंदर से आते हैं, ग्लास के बाहर से आते हैं। सो आंसर होगा, जो वो ग्लास है उसके जो इन्वायरमेंट है उसके आसपास का, जो वहाँ पे वाटर वेपर कलेक्ट होते हैं ना, मतलब जो वाष्प ऑलरेडी रहते हैं इन्वायरमेंट में, वो टेम्परेचर मिलने की वजह से ग्लास, उन्होंने जैसे ही ठंडे पानी मिला, ठंडे पानी से जो टेम्परेचर इंक्रीज हुआ वहाँ का, तो वो तुरंत ड्रॉपलेट्स में कन्वर्ट हो जाते हैं और उसी प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं, कंडेंसेशन प्रोसेस बोलते हैं। मतलब कि वेपर्स का किस में कन्वर्ट होना, वाटर ड्रॉपलेट्स में कन्वर्ट होना, उसको हम बोलते हैं condensation process. So I hope आपको ये पॉइंट भी क्लियर हो गया होगा, कंडेंसेशन क्या होता है। और मेनली जो कन्वर्जन होता है कंडेंसेशन में वेपर से वाटर होता है और इवेपोरेशन में वाटर से वाटर वेपर होता है, ठीक है। तो दोनों एक दूसरे के अपोजिट प्रोसेस हैं ये। और इसके बाद हम नेक्स्ट एंड लास्ट फाइनल देखते हैं कि सेडिमेंटेशन क्या होता है और डिकेंटेशन क्या होता है। देखो सेडिमेंटेशन, आप एक काम करना, ठीक है, एक कटोरी लेना, उसमें बड़ा सा कटोरा ले लिया आपने, इसमें आप आपने राइस डाल दिए, ठीक है, और फिर राइस में आपने वाटर ऐड किया। क्यों किया? क्योंकि मेरे को वॉश करने हैं। हम किसी भी चीज़ को बनाते हैं तो उससे पहले हम उनको वॉश करते हैं। तो आप पानी इसमें डालोगे, पानी जैसे ही डलता है तो थोड़ी देर बाद क्या होगा, ये जो राइस होता है ना, पानी डलने पर ये जो राइस पार्टिकल्स होंगे वो नीचे बैठ जाएंगे। कहाँ पे? इस कटोरे की सतह पे बिल्कुल बैठ बैठ जाएंगे। तो इसी प्रोसेस को हम बोलते हैं सेडिमेंटेशन होना। सेडिमेंटेशन क्या होता है? वो प्रोसेस जब कोई पार्टिकल पानी ऐड करने पे नीचे बैठ जाए उसको हम क्या बोलते हैं, सेडिमेंटेशन बोलते हैं, ठीक है। अब आपने उसको थोड़ी देर पानी को उसमें छोड़ दिया, फिर आपको क्या करना है, ये पानी जो आपने डाला है इस पानी को रिमूव करना है, ठीक है, पानी को रिमूव करना है। और तो इसी प्रोसेस को हम साइंटिफिक टर्म में बोलते हैं डिकेंटेशन करना। क्या करना? डिकेंटेशन करना। तो जब पानी को रिमूव कर देते हैं और फिर हमारे पास वॉश्ड राइस बचते हैं तो उस प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं, डिकेंटेशन बोलते हैं। तो I hope आपको ये प्रोसेस समझ आ गया होगा। काफ़ी ईजी है, डेली हम अपनी डेली लाइफ में करते रहते हैं। पानी मिलाना, हैवियर पार्टिकल्स का नीचे बैठना, it means sedimentation, और फिर उस पानी को रिमूव करना, it means decantation. I hope आपको ये क्लियर हो गया होगा।
अब हम देखते हैं सैचुरेटेड सॉल्यूशन, और उससे पहले हम देखेंगे सॉल्यूट सॉल्यूशन क्या होता है। सॉल्यूशन होता है दो चीज़ों को मिला देना, जो जिसकी मात्रा कम होती है उसको हम बोलते हैं सॉल्यूट, और जिसकी ज़्यादा होती है उसको हम बोलते हैं सॉल्वेंट। ठीक है, फॉर एग्जांपल आपने नींबू का जूस बनाया हो, नींबू का जो है जूस बनाया होगा, नींबू का पानी बोलते हैं हम, तो जो चीनी होती है शुगर, वो एक गिलास में एक चम्मच पड़ेगी, ठीक है, लेकिन पानी कितना होता है, एक गिलास होता है, तो ये ज़्यादा है ये कम है, तो जो ज़्यादा होता है उसको सॉल्वेंट बोलते हैं, तो जो कम मात्रा में होता है उसको सॉल्यूट बोलते हैं। फिर जैसे ही आप एक गिलास में दूसरी चम्मच मिलाते हैं वो भी मिल जाती है, ठीक है, तीसरी मिलाते हैं वो भी मिल जाती है, चौथी स्पून मिलाते हैं शुगर की वो भी मिल जाती है। बट जैसे ही आप फिफ्थ स्पून मिलाते हैं नॉर्मल टेम्परेचर पे पानी में, वो डिज़ोल्व नहीं होती है। इसका मतलब होता है कि इस सॉल्यूशन का सैचुरेशन पॉइंट आ चुका है, इसीलिए हम इस सॉल्यूशन को क्या बोल देते हैं फिर, saturated solution. So I hope आपको सैचुरेटेड सॉल्यूशन का कंसेप्ट क्लियर हो गया होगा कि ये क्या होता है। सैचुरेटेड मीन्स जब किसी सॉल्वेंट में आप और सॉल्यूट ऐड ना कर पाएँ, मतलब सॉल्यूट ना मिला पाएँ, तो उसको हम बोलते हैं सैचुरेटेड सॉल्यूशन। I hope आपको ये सारे पॉइंट्स क्लियर हो गए होंगे।
Hey hi everyone, आज के इस सेशन में हम डिस्कस करेंगे class 6 science का चैप्टर 6 जो कि है चेंजेस अराउंड अस। सो नाम से ही पता चल रहा है, हम देखेंगे कि हमारे आसपास कैसे परिवर्तन होते हैं, किस प्रकार के परिवर्तन होते हैं, वो हम इसमें देखने वाले हैं साइंटिफाई, साइंटिफिक पॉइंट ऑफ व्यू से। सो, सबसे पहले आपने सुना होगा कि कॉन्ट्रैक्शन और एक्सपेंशन क्या होता है। सो, कॉन्ट्रैक्ट, कोई चीज़ कॉन्ट्रैक्ट कब होती है? जब हम उसका, उसके अराउंड टेम्परेचर डिक्रीज़ कर देते हैं। फॉर एग्जांपल, जैसे आप वाटर को ट्रे में रख के फ्रीज में रखते हैं तो वो वहाँ पे कॉन्ट्रैक्ट कर जाती है और आइस क्यूब्स में कन्वर्ट हो जाती है, क्योंकि वहाँ का टेम्परेचर कम होता है एज़ कंपेयर टू आउटसाइड। और जैसे ही आप उस आइस क्यूब को, बर्फ़ के जो, बर्फ़ का जो पीस होता है उसको आप बाहर लेके आओगे, उसको आप स्लैब पे रखना, और स्लैब पे रखने के बाद आपको वो फैलती हुई नज़र आएगी, पानी में कन्वर्ट होती आएगी, तो उस चीज़ को बोलते हैं हम एक्सपेंशन प्रोसेस। सो आपको मेन पॉइंट क्या रखना है, कोई चीज़ कॉन्ट्रैक्ट कब होती है? जब हम टेम्परेचर डिक्रीज़ करते हैं, और एक्सपेंड कब होती है? जब हम टेम्परेचर इंक्रीज़ करते हैं। अब हम नेक्स्ट देखते हैं कि चेंजेस किस टाइप के होते हैं। सो बेसिकली दो टाइप के चेंजेस होते हैं, फिजिकल चेंज और केमिकल चेंज। फिजिकल चेंज मोस्टली वो चेंजेस होते हैं जिसमें कोई भी न्यू सब्सटेंस नहीं बनता है, और केमिकल चेंज में हमेशा एक न्यू सब्सटेंस मिलता है। और मोस्टली क्या होता है, जो फिजिकल चेंजेस होते हैं ना वो रिवर्सिबल होते हैं। फॉर एग्जांपल आप वाटर से आइस क्यूब बना सकते हैं और आइस क्यूब से वाटर बना सकते हैं। सो ये हुआ फिजिकल चेंज, ठीक है। नेक्स्ट इज केमिकल चेंज, जो कि एक न्यू सब्सटेंस की फॉर्मेशन होती है और ये इरिवर्सिबल होते हैं। मोस्टली कैसे होते हैं ये? इरिवर्सिबल होते हैं, मतलब एक बार जो चीज़ बन गई उससे हम पीछे की तरफ नहीं जा सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल आपने जैसे मिल्क से दही बना ली है, ठीक है, आप दही से क्या मिल्क बना सकते हैं? बिल्कुल नहीं बनेगा। सो केमिकल चेंज हो गया ये मिल्क टू कर्ड, ओके। और आपको एक इस वीडियो का ओपनिंग क्वेश्चन ये है कि जो हमारी कर्ड होती है उसमें कौन सा बैक्टीरिया मिलता है, ये आपको कमेंट सेक्शन में आंसर इसका करना है। सो, ये थे physical and chemical changes. So हमने देख लिया physical changes are those changes जिसमें एक न्यू सब्सटेंस नहीं बनता है और ये मोस्टली रिवर्सिबल होते हैं। And chemical changes are those changes जिसमें एक नया सब्सटेंस की फॉर्मेशन होती है और उस वो इरिवर्सिबल होते हैं, हम उसको पहले वाली स्टेज में नहीं लेके जा सकते हैं। सो, ये था चेंजेस। अब आपने हायर स्टैंडर्ड में देखा होगा कि टाइप्स ऑफ मैटर, कितने तरह का मैटर होता है, तो मेनली वहाँ पे फाइव टाइप्स के मैटर बताए गए हैं, बट यहाँ पे हम डिस्कस करेंगे ओनली फोर, जो कि है solid, liquid, gas and plasma. और लास्ट वन इज बीईसी, इसकी फुल फॉर्म आपको बतानी है। ये जो फिफ्थ फॉर्म ऑफ मैटर है, स्टेट ऑफ मैटर है, फिफ्थ स्टेट ऑफ मैटर, इसकी फुल फॉर्म क्या है। सो, हम ये चेंजेस देखेंगे। हम जब कोई चीज़ सॉलिड से लिक्विड में कन्वर्ट होती है उस प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं, उसको हम बोलते हैं मेल्टिंग, ठीक है। लिक्विड से गैस में होगी उसको हम बोलते हैं वेपराइजेशन या फिर इवेपोरेशन। सो इसको हम बोलते हैं इवेपोरेशन, ओके। गैस से प्लाज्मा में कोई चीज़ कन्वर्ट होती है तो उसको हम बोलते हैं आयोनाइजेशन। अब आपको इनका रिवर्स चलना है, ठीक है। अब प्लाज्मा से अगर गैस कन्वर्ट होती है तो उसको हम बोलते हैं डी आयोनाइजेशन, ठीक है। गैस से अगर लिक्विड में कन्वर्ट होती है तो उसको हम क्या बोलते हैं, कंडेंसेशन। हमने लास्ट चैप्टर में भी ऑलरेडी पढ़ा था। सो ये होता है कंडेंसेशन, गैस से लिक्विड में। और लिक्विड से गैस, लिक्विड से सॉलिड मतलब फ्रीजिंग।
तो ये चेंजेस आपको पता होने चाहिए। मेनली जो मेल्टिंग, इवेपोरेशन, कंडेंसेशन, फ्रीजिंग होते हैं ना, ये फिजिकल चेंज क्रिएट करते हैं। और जैसे बर्निंग हो गया, किसी चीज़ का गलना हो गया, सड़ना हो गया, ये सब कैसे चेंजेस क्रिएट करते हैं? केमिकल चेंजेस क्रिएट करते हैं। अब हम एक क्वेश्चन है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है इस चैप्टर का, जो बर्निंग ऑफ कैंडल है वो कैसा चेंज है? जो बर्निंग ऑफ कैंडल है वो फिजिकल और केमिकल, उसमें दोनों चेंजेस होते हैं। ऐसा क्यों? जैसे आपने एक बार मोमबत्ती लेके उसको जला के देखना, सो जो वैक्स होता है वो रिएक्ट करता है ऑक्सीजन के साथ, ठीक है, और CO2 की फॉर्मेशन कर देता है। और सो इसीलिए एक नए नया सब्सटेंस फॉर्म हुआ, तो ये इसमें केमिकल चेंज हुआ। बट साथ साथ में जो कैंडल होती है, जो कैंडल का मोम होता है ना, जिसे हम मोम बोलते हैं, वो पिघलता रहता है और वो नीचे कलेक्ट होता रहता है। तो जो वो पिघलना होता है ना, तो मतलब क्या हुआ, सॉलिड से लिक्विड मेल्टिंग हुई है वैक्स की। सो इसीलिए इसमें फिजिकल चेंज होता है। सो बर्निंग ऑफ कैंडल कैसा चेंज है? Both physical and chemical change. अब हम इस चैप्टर में कुछ एग्जाम्पल गिवन है। फॉर एग्जाम्पल, जैसे आप बैलून में एयर फिल करते हैं और क्या वो रिवर्सिबल चेंज हो सकता है? बिल्कुल हो सकता है। उसको गैस को रिलीज कर दीजिए, वो एज इट इज़ अपनी शेप में आ जाएगा। फिर नेक्स्ट पॉइंट इज, आप किसी रबर बैंड को स्ट्रेच करते हैं, जैसे ये एक रबर बैंड है, आपने इसको ऐसे स्ट्रेच किया, क्या ये रिवर्सिबल हो सकता है? बिल्कुल हो सकता है। आप छोड़ दो, ये रिवर्स हो गया, ठीक है। नेक्स्ट इज, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, हाँ, हमने आटा भिगो के रोटी बन चुकी है, ठीक है, क्या आप रोटी से दोबारा आटा बना सकते हो? Is it reversible? I think आपको पता होगा ये रिवर्सिबल नहीं है। नेक्स्ट एग्जाम्पल इज, जैसे कि हमने ये एक न्यूज़पेपर लिया और इससे मैंने एक बोट बनाई है, आपने बचपन में भी काफ़ी बनाई होगी। सो ये बोट हम बना चुके हैं, क्या आप इस बोट से दोबारा इस पेपर को कन्वर्ट कर सकते हैं? बिल्कुल कर सकते हैं। इसको आप ओपन करेंगे तो ये ओपन हो जाएगा, ठीक है, ये देखो हो गया एज इट इज। तो ये रिवर्सिबल चेंज था, राइट। नेक्स्ट, अब मान लो हम इसी पे एक बोट की ड्राइंग करते हैं और उस ड्राइंग को कट कर देते हैं, और कट करने के बाद क्या लगता है ये पेपर सेम उसी शेप में आ जाएगा, हमें उसे अलग से चिपकाना पड़ेगा। सो, ये होते हैं रिवर्सिबल और इरिवर्सिबल चेंजेस। और एक टेबल है इसकी 6.1 टेबल ऑन पेज नंबर 48। तो आपको ये एक बार देखना है कि कौन से चेंजेस रिवर्सिबल है और कौन से इरिवर्सिबल है। फॉर एग्जाम्पल, आप कच्चा जो अंडा होता है उससे बॉइल्ड एग बना देते हो, क्या आप बॉइल्ड एग से दोबारा कच्चा अंडा बना सकते हो? नहीं, ठीक है। नेक्स्ट इज, आपके पास बैटर था उससे आपने इडली बना ली, इडली से क्या बैटर बना सकते हो? नहीं, नहीं बनेगा। मतलब ये तो वही बात होगी ना, पकोड़े आप तल चुके हो और पकोड़े के बाद दोबारा आपको घोल बनाना है तो नहीं बनेगा, ठीक है। नेक्स्ट, वेट क्लोथ से ड्राई क्लोथ्स हो चुके हैं, मतलब गीले कपड़े थे अब वो सूखे हो चुके हैं, क्या आप इस इस चेंज को रिवर्स कर सकते हो? बिल्कुल कर सकते हैं। इसको पानी में डाल दो, हो जाएगा, गीले फिर से हो जाएंगे। सो ये था येस। नेक्स्ट इज, आप वुलन यार्न है एक और उससे निटेड स्वेटर बन जाती है, क्या आप उस स्वेटर से दोबारा वुल को ऑब्टेन कर सकते हैं? बिल्कुल कर सकते हैं। आपने कई बार सर्दियों में देखा होगा हमारे रोंगटे यूं स्वेटर में से निकल जाते हैं तो वो धागा पूरा निकल के आता है। सो ये यस हुआ, रिवर्सिबल हो सकता है। अब आपने गेहूं से आटा पीस लिया है, क्या आप दोबारा उस आटे से गेहूं बना सकते हैं? नहीं बना, नहीं बनेगा, बिल्कुल नहीं बनेगा, ठीक है। नेक्स्ट इज मिल्क से आपने कोल्ड मिल्क था उसने आपको हॉट कर दिया, ठीक है, गर्म कर दिया, क्या आप उस गर्म को दोबारा ठंडा कर सकते हो? तो हाँ जी आप कर सकते हो, रिवर्सिबल होता है, ठीक है। एक कली थी, कली से फूल बन चुका है, क्या फूल से दोबारा कली बनेगा? नहीं बनेगी। बर्ड से फ्लावर बन सकता है लेकिन फ्लावर से बर्ड नहीं बनता है, तो ये इरिवर्सिबल चेंज था। अब आपने मिल्क से पनीर बना लिया, क्या आप पनीर से दोबारा मिल्क बना सकते हो? नहीं बना सकते हो। नेक्स्ट, काउ डंग, जो गाय का गोबर होता है, आप उससे बायोगैस आपने बना चुके हो, क्या आप बायोगैस दोबारा, बायोगैस को दोबारा काउ डंग में कन्वर्ट कर सकते हैं? नहीं कर सकते हैं। नेक्स्ट, आइसक्रीम आप खा रहे हैं, पिघल गई है वो, ठीक है, और उसमें कटोरी में है आइसक्रीम, तो आपको दोबारा क्या सेम जमी हुई आइसक्रीम मिल सकती है? बिल्कुल मिल सकती है, फ्रीज में रख दो, हो जाएगी ठंडी, ठीक है। तो ये था रिवर्सिबल चेंज। तो आपको पता होना चाहिए जनरल नॉलेज कि रिवर्सिबल चेंजेस क्या होते हैं, इरिवर्सिबल चेंजेस क्या होते हैं। सो मेनली फिजिकल चेंजेस जो होते हैं वो रिवर्सिबल होते हैं और केमिकल जो होते हैं वो इरिवर्सिबल होते हैं। आई होप आपको ये चैप्टर क्लियर हो गया होगा। हमने इसमें मेन देखा है कि कॉन्ट्रैक्शन क्या होता है, एक्सपेंशन क्या होता है, physical versus chemical, reversible versus irreversible changes. और हमने ये सॉलिड का लिक्विड में बदलना, लिक्विड का गैस में बदलना और गैस का प्लाज्मा में बदलना और इनका इरिवर्सिबल चेंजेस, तो हम ये ऑलरेडी देख चुके हैं। सो आपके लिए आज का क्वेश्चन है, एक तो बीईसी की फुल फॉर्म क्या है, ये ऑलरेडी मैं आपसे पूछ चुकी हूँ। सो ट्राई करना इस क्वेश्चन को आंसर करने की। आई होप आपको चैप्टर क्लियर हो गया होगा, और अगर स्टिल कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन में डालिए। I will try my best to answer your question. Thank हाँ जी, कैसे हैं आप सब? आई होप सब अच्छे होंगे और अपनी प्रिपरेशन कर रहे होंगे आने वाले ctet एग्ज़ाम के लिए और साथ साथ में जो फर्दर टीचिंग के एग्ज़ाम्स होते हैं DSSB, KVS। सो आज के हम इस लेक्चर में देखेंगे, स्टार्ट करने वाले हैं class 6 का चैप्टर नंबर 7 जो कि है getting to know plants. So I hope आपको ये क्लियर हो गया होगा कि हम आज क्या पढ़ेंगे। इसमें काफ़ी इम्पोर्टेंट पॉइंट्स हैं और उनमें से हम आज एक पॉइंट डिस्कस करने वाले हैं कि कितने टाइप्स के प्लांट्स मेनली होते हैं। सो क्लासिफिकेशन जो किया गया है प्लांट्स का वो मेनली 3 टाइप्स पे किया गया है। First is herb, second is shrub and then last one is trees. अब कई बार क्या होता है, इनका बढ़ते हुए क्रम में ऑर्डर पूछ लिया जाता है कि कौन सा सबसे बड़ा होता है, कौन सा सबसे छोटा होता है। सो, इसकी एक ट्रिक है, आपको अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर पता होंगे किस ऑर्डर में होता है। सो, सबसे पहले क्या आता है, एच आता है, देन फिर एस आता है, फिर टी आता है। तो इसी अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर में आपको याद रखना है कि इनकी हाइट होती है। सबसे बड़े ट्रीज होते हैं, उनसे छोटे श्रब होते हैं और श्रब से छोटे हर्ब्स होते हैं। So one by one quality देखते हैं कि इनमें स्टेम होती है या नहीं होती, होती है तो कैसी होती है, ब्रांचेस होती हैं, हाइट कितनी होती है, एंड then हम देखेंगे एग्जाम्पल क्या क्या है। सबसे पहले हम हर्ब में देखेंगे। हर्ब में जो स्टेम होती है वो ग्रीन कलर की होती है, ठीक है, और टेंडर स्टेम होती है। टेंडर का मतलब क्या होता है, नाजुक होना, मतलब ज़्यादा मोटी नहीं होती है, बिल्कुल हल्की सी होती है। और ये है हर्ब में स्टेम पार्ट। उसके बाद क्या हर्ब्स में ब्रांचेस होती हैं, तो हर्ब में ब्रांचेस नहीं होती हैं। और उसके बाद जो हाइट होती है वो सबसे ज़्यादा शॉर्ट होती है। इसमें जो एग्जाम्पल्स आते हैं मेनली, जैसे धनिया हो गया, पुदीना हो गया, टमाटर हो गया, ये सब किस कैटेगरी में आते हैं, हर्ब की कैटेगरी में आते हैं। I hope आपको ये क्लियर हो गया।
आपको इसकी हाइट विजिबल होगी, बिल्कुल शॉर्ट हाइट है। और साथ में जो ये स्टेम है इसकी ग्रीन कलर की स्टेम होती है और ये काफ़ी टेंडर होती है, मतलब नाजुक होती है और इसमें ब्रांचेस नहीं होती है, सिर्फ ये नीचे नीचे फैली रहती है। सो इसीलिए हम इनको हर्ब बोलते हैं। और ये अजवाइन है हर्ब में।
होगा। नेक्स्ट हम चलते हैं शर्ब्स पे। शर्ब्स पे क्या है, जो स्टेम होती है वो हार्ड होती है, मतलब जितना यहाँ पे टेंडर थी बट यहाँ पे हार्ड होती है, बट ज़्यादा मोटी नहीं होती है। इसके कंपैरिजन में तो मोटी होती है बट ये नहीं है कितनी मोटी हो जाएगी, सिर्फ इतनी सी मोटी हो जाती है, हाँ, और थोड़ी सी हार्ड होती है, ठीक है। ये था स्टेम का। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं कि शर्ब में ब्रांच कैसे होती हैं। तो जो ब्रांचेज होती है ना शर्ब में, वो नीचे से ही शुरू हो जाती है। जैसे जहाँ से ये प्लांट, ये मिट्टी है, यहाँ से प्लांट शुरू हुआ है ग्रो करना, तो यहीं से ब्रांचेज आनी शुरू हो जाएंगी बेस से ही। मतलब जो प्लांट का सरफेस है ना, वहीं से बेस से थोड़ा सा ऊपर वहीं से ब्रांचेज शुरू हो जाती हैं। नेक्स्ट हाइट कित, क्या, कितनी होती है, तो हाइट जो है मोर देन हर्ब, इनसे ज़्यादा होती है मेनली। जैसे कि लेमन अगर आपने प्लांट देखा है तो उसकी हाइट देखना, आपके जो आपके फेस तक वो रहती है मोस्टली। जो इसके एग्जाम्पल होते हैं उसमें रोज़ आ जाएगा, जो रोज़ होता है, तुलसी भी एक शर्ब होती है एंड लेमन भी एक शर्ब होता है। सो आपको एग्जाम्पल रटने नहीं है, ठीक है। सिर्फ मेनली पूछा क्या जाता है, एक तो स्टेम पे क्वेश्चन आता है और एक ब्रांच पे क्वेश्चन आता है। और आप देख के किसी भी प्लांट को बता सकते हैं, उसकी स्टेम को देखिए और उसकी ब्रांच को देखिए, और देखने के बाद आपको पता लग जाएगा कि ये हर्ब है या शर्ब है। सो ये था शर्ब में।
लेमन प्लांट है मोस्टली और शर्ब की हाइट हर्ब से थोड़ी सी बड़ी होती है। हर्ब आप देख लीजिए एक बार, ये पूरा ये शर्ब है और ये इसकी हाइट काफ़ी बड़ी होती है और ब्रांचेस जो है इसमें नीचे से शुरू हो जाती है, ये आप देख सकते हैं यहीं से शुरू हो चुकी है। और ये थोड़ा सा शर्ब हर्ब से ज़्यादा मोटा होता है और थिक भी होता है और लाइट ग्रीन कलर में ये होता है।
फिर लास्ट एंड फाइनल जो क्लासिफिकेशन है वो है ट्रीज़ की। ट्रीज़ का जो तना होता है वो बहुत ही ज़्यादा मोटा हो-, होता है। आपने अपने आसपास देखना एक बार, ऑब्जर्व करना कि जो बहुत ही ज़्यादा ओल्डर ट्रीज़ हैं उनके तने कितने मोटे मोटे हो जाते हैं, और उसको इसलिए जो वो तना होता है हार्ड होता है और थिक होता है। और जो तना होता है उसका कलर कैसा हो जाता है, ब्राउन कलर का रंग हो जाता है तने का। और जो ब्रांचेज होती है वो कहाँ से शुरू होती है, अब आपने एक नॉर्मल नीम का पेड़ अगर देखा हो तो ऐसे ऐसे करके ये देखो भाई इतना मोटा ये तना है, फिर यहाँ से कहीं ब्रांचेज शुरू होती हैं, ठीक है। तो ये ब्रांचेज कहाँ से शुरू होती है, अबव the ground. एक हाइट पे जाने के बाद ही जो ब्रांच है वो ग्रो करनी शुरू होती है। और हाइट कितनी होती है, वेरी टॉल। सबसे ज़्यादा हाइट किसकी होती है, ट्रीज़ की। नीम, नीम, नीम का पेड़, आम का पेड़ और जामुन, तो ये होते हैं ट्रीज़ में। सो आई होप आपको ये क्लासिफिकेशन क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट क्लासिफिकेशन डिस्कस करते हैं जो कि मिसलेनियस क्लासिफिकेशन है, और ये है दो टाइप्स के प्लांट्स जो कि हैं क्रीपर्स और क्लाइंबर्स। सो क्रीपर्स कौन से प्लांट्स होते हैं? क्रीपर्स जो होते हैं अपने नॉर्मल मीनिंग जो रेंगते हैं, ठीक है, नीचे मतलब ऐसे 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 ग्रो करते हैं, जैसे ये ग्राउंड है और यहीं पे ऐसे ऐसे वो ग्रो करेंगे। सो, उनका जो तना होता है ना काफ़ी वीक होता है, इसीलिए वो ग्राउंड पे स्प्रेड हो जाते हैं। कहाँ पे स्प्रेड होते हैं? ग्राउंड पे स्प्रेड होते हैं। और इसमें एग्जाम्पल होता है मेनली पंपकिन, वाटरमेलन और मस्क मेलन। ओके, सो क्लाइंबर्स कैसे होते हैं? जैसे नेक्स्ट है क्लाइंबर्स। सो क्लाइंबर्स कौन से प्लांट्स होते हैं जो खुद से सीधे खड़े नहीं हो सकते हैं, अगर उनको किसी की हेल्प मिल जाए तो फिर वो स्टैंड हो जाते हैं। फॉर एग्जाम्पल जैसे, अ, यहाँ पे हम एक पोट बनाते हैं, ये पोट है, ठीक है, यहाँ पे इस पोट के अंदर एक ऐसे लकड़ी को डाला जाता है जो कि मिट्टी की होती है, और उसके अराउंड जो मनी प्लांट होता है ना वो ऐसे ऐसे ग्रो करता है, ठीक है। सो मतलब उसने मनी प्लांट में जो मनी प्लांट की जो ब्रा-, ब्रांचेज होती हैं वो किसका सहारा लेती है, किसी नेबरिंग स्पॉट का सहारा लेके क्लाइंब करती हैं। तो ऐसे प्लांट्स को हम बोलते हैं क्लाइंबर्स, जो किसी की हेल्प लेके, अ, क्लाइंब करते हैं। इसका एग्जाम्पल है money plant, pea plant and bean plant.
इसमें हम लीफ के बारे में पढ़ेंगे। जैसा आप ये देख सकते हैं, ये इधर स्टेम है, ठीक है, ये ब्राउन कलर का आपका दिख रहा होगा। ये जो पार्ट होता है ना जिससे लीफ कनेक्ट होती है, इसको हम पिटोइल बोलते हैं। और यहाँ पे ये जो बीच में आपको ये मिडरिब दिख रही है, इसको ये वेन्स होती हैं, और बीच में जो ये बड़ी वाली वेन जो होती है इसको हम मिडरिब बोलते हैं। और जो ये पैटर्न बना होता है ना लीव्स में, इसको हम वेनेशन बोलते हैं, ठीक है। और ये वेनेशन बहुत डिफरेंट डिफरेंट टाइप का होता है, अलग अलग प्लांट में अलग अलग वेनेशन मिलेगी। सो ये था लीफ का पैटर्न। और जो ये ब्रॉड ग्रीन पार्ट होता है इसको हम लेमिना बोलते हैं।
Hey hi everyone. So हमारा जैसा कि आपको पता है फूल पत्तियों वाला प्लांट्स वाला चैप्टर चला हुआ है। सो, आज हम डिस्कस करेंगे लीफ के बारे में और उसके कुछ important parts. So I hope मैं पूरी पूरी कोशिश करूँगी कि आपको ये कंसेप्ट uh, बिल्कुल क्लियर हो जाए। सो, लीफ के पार्ट्स को हम डिस्कस करेंगे वन बाय वन। सबसे पहले जो पार्ट आता है वो होता है, वो है पिटोइल। क्या है? पिटोइल। ठीक है, अब पिटोइल क्या होता है? देखो मेरे को है ना डेफिनेशन रटना खुद मेरे को पसंद नहीं है और ना ही मेरे को रटवाना पसंद है। मैं आपको डायरेक्ट दिखाना चाहूँगी। जैसे ये प्लांट होता है, ठीक है, प्लांट का जो तना होता है, तना और लीफ के बीच को जो कनेक्ट करता है ना जो पार्ट, उसको हम पिटोइल बोलते हैं। I hope आपको ये विजिबल होगा यहाँ से। जैसे ये कुछ लीव्स हैं तो ये वाला पार्ट मैंने स्टेम से प्लग किया है, ठीक है, तो इस वाले पार्ट को हम क्या बोलते हैं, पिटोइल बोलते हैं। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे आप ये प्लांट बना हुआ है जैसे, ठीक है, ये स्टेम है बीच में, तो मैंने इसको ऐसे लगा दिया। तो आप समझने की कोशिश करिए कि जो ये पार्ट है लीफ और स्टेम के बीच में, इसको हम क्या बोलते हैं, पिटोइल बोलते हैं। और इसकी डेफिनेशन एक बार देख लीजिए। The part of leaf by which it is connected to stem is known as petiole. I hope आपको ये क्लियर हो गया होगा पिटोइल क्या होता है। इसमें ड्राइंग में देखिए, ये वाला जो पार्ट होता है ना, ये वाला, ये होता है हमारा पिटोइल, ठीक है। नेक्स्ट हम देखेंगे लेमिना। लेमिना क्या होता है? किसी भी लीफ का जो ग्रीन, ब्रॉड ग्रीन पार्ट होता है ना, उसको हम लेमिना बोलते हैं। जैसे कि ये पूरा जो पार्ट है ना ग्रीन कलर का, इसको हम क्या बोलते हैं, लेमिना, ठीक है। सो ये पूरा जो ग्रीन होता है, इसको आप इमेजिन कीजिए ग्रीन है, और ये आप दिख तो रहा ही होगा आपको, ये ग्रीन पार्ट है और ये कुछ रोज़ की लीफ है, तो आपको इसमें भी विजिबल होगा। ये जो ग्रीन पार्ट होता है इसको हम क्या बोलते हैं, लेमिना बोलते हैं। सो I hope आपको लेमिना भी क्लियर हो गया होगा। Green broader part of leaf is known as lamina. Next part हम देखेंगे वेन्स क्या होती हैं। यहाँ पे आपको सामने लाइंस दिख रही होंगी, जैसे ये कुछ डिज़ाइन जो बना होता है ना लीफ को, जो डिज़ाइंस बने होते हैं लीफ में, उसको हम बोलते हैं वेन्स। जो लाइंस लाइक स्ट्रक्चर होती है लीफ की सरफेस पे, उसको हम वेन्स बोलते हैं। जैसे कि यहाँ पे अगर मैं आपको दिखाना चाहूँ तो आप देख सकते हैं, ये देखिए जो लाइंस आपको दिख रही होंगी, तो ये होती हैं वेन्स, ठीक है। और बीच में जो ये मोटी लाइन होती है ना, ऐसे ये वर्टिकल जो आपको दिख रही होगी, ये लंबी वाली, इसको हम क्या बोलते हैं, इसको हम बोलते हैं मिडरिब। क्या बोलते हैं, मिडरिब्स। सो साइड में जो ये लाइन होती है वेन्स बोलते हैं। जो बड़ी वाली लाइन जो बीच में ये ऐसे ऐसे जो ये वाली हमने जो बनाई है, इसको हम क्या बोलते हैं, मिडरिब बोलते हैं। नेक्स्ट है लीफ वेनेशन क्या होता है। अब नेक्स्ट लीफ वेनेशन।
सो लीफ वेनेशन क्या होता है? पर्टिकुलरली जो डिज़ाइन होता है ना लीफ पे, अलग-अलग लीफ पे अलग-अलग डिज़ाइन मिलेगा आपको, तो उन डिज़ाइंस को हम साइंस की टर्म में बोलते हैं लीफ वेनेशन। और ये मेनली दो टाइप का होता है और वन बाय वन हम उसको देखेंगे कि कौन सा होता है वो। सो लीफ वेनेशन सबसे पहले होती है reticulate venation and second one is parallel venation. ठीक है, अब अगर नीम का प्लांट देखना, आपको अगर दोनों साइड नेट लाइक स्ट्रक्चर मिलता है, ऐसे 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 लीफ में, तो उसको हम बोलते हैं रेटिकुलेट स्ट्रक्चर, जिसमें, अ, पैरेलल, अ, नेट लाइक स्ट्रक्चर होता है और दोनों साइड जो मिडरिब होती है, ये मिडरिब है, उसके दोनों साइड में जो डिज़ाइन होता है उसको हम बोलते हैं रेटिकुलेट वेनेशन। और दूसरा होता है पैरेलल वेनेशन, जिसमें वेन्स अगर पैरेलल हो जाती हैं एक दूसरे के तो वो होती है पैरेलल। इसका एग्जाम्पल है रेटिकुलेट में मेनली नीम लीफ, और जो पैरेलल है इसमें एग्जाम्पल हो जाएगा जो ग्रासेस होती हैं वो आप देखना कैसी होती हैं, आपको पता चल जाएगा। सो कंक्लूड करते हैं डायरेक्टली। ये हमारा प्लांट से जो लीफ को पार्ट कनेक्ट करता है उसको हम पेटोइल बोलते हैं। जो ये ब्रॉड ग्रीन पार्ट होता है उसको हम लेमिना बोलते हैं। जो लाइन लाइक स्ट्रक्चर होता है लीव्स पे, विजिबल होगा आपको, ऑलरेडी दिखा चुकी हूँ मैं, उसको हम वेन्स बोलते हैं। और जो बीच में ये लंबी वाली लाइन जो होती है ना, ये ऐसे ऐसे जो लंबी होती है, इसको हम क्या बोलते हैं, मिड रिब बोलते हैं। और जो डिज़ाइन होता है उसको, जो अलग-अलग डिज़ाइन होता है हर एक प्लांट पे, उसको हम लीफ वेनेशन बोलते हैं। पर्टिकुलरली दो टाइप की वेनेशन होती है, reticulate venation and parallel venation. नीम की लीफ में आपको रेटिकुलेट मिलेगा और ग्रासेस में आपको मोस्टली पैरेलल वेनेशन मिलेगी। सो आई होप आपको लीफ एंड इसके इंपॉर्टेंट पार्ट्स क्लियर हो गए होंगे। Thank you.
आज के इस सेशन में हम देखेंगे कि फ्लावर के कुछ पार्ट्स होते हैं, जैसे कि ये सबसे पहले बड होती है और बड से ये कन्वर्ट होता है फ्लावर में, और फ्लावर के भी डिफरेंट डिफरेंट पार्ट्स होते हैं। आपको जैसे ये विजिबल होगा नीचे की साइड जो ये पार्ट्स होते हैं इसको हम सेपल बोलते हैं, और ये जब बड होती है उस टाइम पे पेटल्स को प्रोटेक्ट करता है। और ये हमारे, अ, जो कलरफुल पार्ट होते हैं इसको हम पेटल बोलते हैं। और इसके अंदर होता है रिप्रोडक्टिव सिस्टम, आपको विजिबल होगा। ये जो आपको साइड में दिख रहे हैं ये है स्टेमन जो कि मेल पार्ट होता है, और जो बीच में आपको ग्रीन पार्ट दिख रहा है वो है, अ, पिस्टल, और पिस्टल के भी फर्दर पार्ट होते हैं स्टिग्मा, स्टाइल और ओवरी। सो ये था फ्लावर के कुछ इंपॉर्टेंट पार्ट्स।
Hey hi everyone, आज हम पढ़ेंगे फ्लावर्स और उसके जो पार्ट्स होते हैं फ्लावर के, फूल और उसके पार्ट्स। सो हम ये देखने वाले हैं। सो ये आपको विजिबल होगा, this is a flower. So one by one हम देखते हैं फ्लावर में कौन कौन से पार्ट पार्ट्स होते हैं। सो सबसे पहले आता है पीटल्स। पीटल्स कौन सा पार्ट होता है? जो कलरफुल पार्ट होता है ना फूल में, उसको हम क्या बोलते हैं? पीटल। सो जो ये पिंक कलर की आपको लीफ विजिबल हो रही होंगी, इसको हम क्या बोलते हैं? पीटल्स। ठीक है, नेक्स्ट इज सीपल्स। सीपल्स कैसी होती है? मेनली ग्रीन कलर का जो पार्ट होता है, जो कि आप देख सकते हैं, मैं एक बार आपको दिखाने की कोशिश करती हूँ। ये लीफ है, फ्लावर है, इसमें ये पीटल है, ठीक है, जो कलरफुल पार्ट है। और उसके बाद जो ये ग्रीन आपको नीचे की साइड जो दिख रहे हैं, ये वाला आप देखिए, इसको हम क्या बोलते हैं? सीपल्स बोलते हैं, जो कि प्रोटेक्ट करता है पीटल्स को। किसको प्रोटेक्ट करता है? पीटल्स को। कब प्रोटेक्ट करता है? जब ये बड की फॉर्म में होता है। ये एक बड है, बहुत पुरानी हो चुकी है, ये आपको विजिबल होगी। जो ये पीटल्स हैं, ये पीट, ये सीपल्स हैं और यहाँ पे बड होती है, तो ये बड से फ्लावर बनता है। और जब बड होती है तो बड के अंदर पीटल्स होते हैं, उन पीटल्स को प्रोटेक्ट करने का काम कौन करता है? सीपल्स करते हैं। So colourful part is petals and green part is sepals. I hope आपको ये क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट हम देखते हैं स्टेमन और पिस्टल। ये कैसे पार्ट है? ये है फ्लावर में रिप्रोडक्टिव पार्ट्स। स्टेमन में मैन आ रहा है, इसका मतलब ये मेल पार्ट होता है, ठीक है, और बाकी पिस्टल में मतलब फीमेल पार्ट होता है, ठीक है। ये आपको याद रह गया, आप मैन से इसको याद रखिए कि जिसमें मैन आता है इट मीन्स वो मेल पार्ट होता है और पिस्टल मतलब फीमेल पार्ट होता है। फर्दर जो स्टेमन होता है उसके भी दो पार्ट होते हैं, एंथर और फिलामेंट। एंथर मेनली कैसा होता है? ये एंथर जो होता है इसका फिलामेंट होता है क्रीमी कलर का और ये होता है हल्का येलो कलर का। सो एंथर के ऐसे कलर का होता है येलो और फिलामेंट क्रीम कलर का, ठीक है। सो ये था स्टेमन और उसके फर्दर रिप्रोडक्टिव पार्ट्स। फिर पिस्टल के भी तीन फर्दर पार्ट होते हैं, stigma, style and ovary. I hope आपको ये क्लियर हो गया होगा। अब एक बार मैं आपको दिखाने की कोशिश करती हूँ, कंक्लूड करती हूँ। बड की जब कली होती है, जब फूल बनने से पहले कली जो होती है, उस टाइम पे ये जो पीटल्स होते हैं ये क्लोज होते हैं, ठीक है, और इनको क्लोज पीटल्स को प्रोटेक्ट कौन करता है? सीपल प्रोटेक्ट करते हैं। और फिर ये ओपन हो जाता है, ठीक है, ये नीचे की तरफ फोल्ड हो जाते हैं। फिर जैसे जैसे ये ओपन होता है, हमें इसमें ये पीटल्स के अंदर जब हम इसको डाइसेक्शन करते हैं तो पीटल्स के अंदर आपको देखने को मिलेगा। लेट मी शो यू, आप एक बार देखने की कोशिश कीजिएगा। ये देखो, इसमें जो येलो पार्ट दिख रहा है वो एंथर है और उसके नीचे फिलामेंट होता है। और उनको भी अगर हम फर्दर डाइसेक्ट कर देते हैं तो ये जो बीच में मोटा सा जो पार्ट होता है इसको हम क्या बोलते हैं, पिस्टल बोलते हैं। और पिस्टल के थ्री पार्ट होते हैं मेनली, स्टिग्मा, स्टाइल और ओवरी। सो, ये था फ्लावर और उसके पार्ट। आई होप आपको बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर हो गए होंगे। देखेंगे रूट्स, उनका फंक्शन और टाइप्स कितने होते हैं। So without wasting any time start करते हैं रूट से। सो रूट्स क्या करती हैं आपको पता है, ये प्लांट को सपोर्ट करती हैं। जैसे आपकी, हमने सुना होगा हमारी जो जड़ें होती हैं वो हमें हमसे जोड़ के रखती हैं, हमें अपनी फैमिली से जोड़ के रखती है। ऐसे ही जो प्लांट्स की रूट्स होती है ना, वो उसको हेल्प करती है कि वो सीधा खड़ा रहे, गिरे ना, ठीक है, और अपना फर्मली एक जगह पे ग्रो करता रहे with the help of roots. So ये मेनली क्या काम करते हैं, रूट एंकर करती है प्लांट को सोइल तक, ठीक है। एंकर करने का मतलब होता है सपोर्ट करना। सो, आपसे ये इसी सेम वर्डिंग में क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि which part of plant anchor the plant to soil. So answer will be root. Next हम चलते हैं कि टाइप्स कितने होते हैं रूट्स के। सो थ्री टाइप्स होते हैं, tap root, lateral root and fibrous root. Tap root क्या होता है? टैप रूट होती है जो सबसे मेन होती है। फॉर एग्जाम्पल ये एक पोट है, इसमें हमने एक प्लांट ग्रो किया हुआ है जिसकी हम सिर्फ रूट देखेंगे। सो ये जो, ये जो बीच वाली जो मेन होती है ना, जो मेन रूट होती है उसको हम क्या बोलते हैं, टैप रूट बोलते हैं, ठीक है। और फिर इसके साइड में जो ग्रो करती हैं रूट्स उनको हम क्या बोलते हैं, लेटरल रूट्स बोलते हैं। क्या बोलते हैं, लेटरल रूट्स बोलते हैं। ये स्मॉलर इन साइज होती है, टैप रूट बड़ी होती है और मेन होती है। और इसके साइड में जो ग्रो करती हैं ऐसे, उनको हम क्या बोलते हैं, लेटरल रूट्स बोलते हैं। उसके बाद कुछ प्लांट्स में टैप रूट प्रेजेंट नहीं होती है, इट मीन्स ये वाला पार्ट प्रेजेंट होता ही नहीं है। सो, ऐसे रूट्स को हम बोलते हैं फाइब्रस रूट। फॉर एग्जाम्पल ये प्लांट है एक और उसकी रूट सिर्फ ऐसे ग्रो कर रही है, ठीक है, ऐसे ग्रो कर रही है, सिर्फ फाइब्रस फॉर्म में ग्रो कर रही है, ठीक है। तो ऐसे रूट्स को हम बोलते हैं फाइब्रस रूट। इनमें, अ, मेन रूट नहीं होती है, टैप रूट नहीं होती है, डायरेक्ट फाइबर्स होते हैं और उसको हम बोल देते हैं फाइब्रस रूट। आई होप आपको, अ, रूट और उसकी, अ, जो फर्दर टाइप्स हैं वो क्लियर हो गए होंगे। रूट हेल्प करती है प्लांट को एंकर करने में सोइल तक, उसको सपोर्ट करती है ताकि वो सीधा खड़ा रहे। सो, ये था रूट एंड इसके फंक्शन और उसके टाइप्स।
हाँ जी, आप सभी का स्वागत करते हैं। ये है चैप्टर सेवन्थ class 6 का, जो कि है गेटिंग टू नो प्लांट्स। और ऑलरेडी हम इस चैप्टर पे इसके 4 पार्ट्स देख चुके हैं एंड ये लास्ट पार्ट है इस चैप्टर पे। सो, बिना किसी, अ, टाइम वेस्ट के हम शुरू करते हैं हम आज देखेंगे कि स्टेम का फंक्शन क्या होता है, रूट का क्या फंक्शन होता है, ट्रांसपीरेशन प्रोसेस क्या है एंड फोटोसिंथेसिस प्रोसेस क्या है और इसका यूज़ क्या होता है हमारी लाइफ में। So first point is stem. Stem का मतलब होता है तना, ठीक है। तो स्टेम क्या काम करता है? स्टेम करता है वाटर और मिनरल्स को कंडक्ट। जो, जो हमारी जड़ें होती हैं प्लांट्स की, वो पहले एब्जॉर्ब करती हैं मिनरल्स को और वाटर को, ठीक है। फिर एब्जॉर्ब करने के बाद जो प्लांट्स के बाकी पार्ट होते हैं, जैसे कि लीफ हो गया, ब्रांचेज हो गई, उन, उन सभी तक पानी कैसे जाता है? तो वो पानी जाता है स्टेम के थ्रू। और स्टेम में भी फर्दर क्या होती है, कुछ नैरो ट्यूब्स होती हैं और उनके थ्रू वाटर और मिनरल्स का कंडक्शन होता है। हायर क्लासेस में हम देखते हैं ये नैरो ट्यूब्स क्या होती है, बट मैं आपको यहीं पे बता देती हूँ, ये नैरो ट्यूब्स होती हैं जाइलम। ये एक टिश्यू होता है जिसके थ्रू वाटर और मिनरल्स का कंडक्शन होता है स्टेम में, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट हम देखते हैं रूट्स। रूट्स का काम क्या होता है? रूट्स जो होती हैं वो मिट्टी से एब्जॉर्ब करती हैं। क्या एब्जॉर्ब करती हैं? वाटर और मिनरल्स को। सो मेन इंपॉर्टेंट फंक्शन हो गया रूट्स का, absorption of water and minerals from soil. और उसके बाद ये सारी चीज़ें स्टेम में जाती हैं और स्टेम में जाइलम के थ्रू ये हर एक पार्ट में पहुंच जाती है, ठीक है। ये हमने ऑलरेडी हम ये दो पॉइंट कवर कर चुके हैं। Next is transpiration. Transpiration क्या होता है? ट्रांसपीरेशन वो प्रोसेस होता है जिसमें जो प्लांट होता है ना, वो वाटर वेपर की फॉर्म में वाटर को लूज करता है। So lost of water vapour from the leaf of a plant is known as transpiration. जैसे कि हमें पता है जब हम ज़्यादा पानी पी लेते हैं तो हमारी बॉडी उस एक्स्ट्रा वाटर को एक्सक्रीट आउट कर देती है, ठीक है। ऐसे ही जो प्लांट होता है वो ट्रांसपीरेशन प्रोसेस के हेल्प से एक्स्ट्रा वाटर को अपनी बॉडी से आउट कर देता है। सो, इस प्रोसेस को हम बोलते हैं ट्रांसपीरेशन प्रोसेस। और ये वाटर वेपर जाके एयर में ऐड हो जाते हैं। और जो लीफ होती है इसमें कुछ छोटे छोटे पोर्स होते हैं जिनको हम स्टोमेटल पोर्स बोलते हैं, और इस स्टोमेटल पोर्स के थ्रू ही ट्रांसपीरेशन का प्रोसेस होता है। नेक्स्ट एंड इम्पॉर्टेंट पॉइंट जो कि है फोटोसिंथेसिस। फोटोसिंथेसिस एक ऐसा प्रोसेस होता है जिसकी हेल्प से दुनिया में जितने भी आज के टाइम पे ह्यूमन बींग्स हैं उनको खाना मिल रहा है, या फिर एनिमल्स हैं उनको खाना कैसे मिल रहा है, वो मिल रहा है फोटोसिंथेसिस प्रोसेस की वजह से। सो फोटोसिंथेसिस प्रोसेस होता कहाँ पे है? ये होता है लीफ में। कहाँ पे होता है? प्लांट के किस पार्ट में होता है? लीफ में होता है। और इसीलिए लीफ को क्या बोला जाता है? Factory of food. I hope आपको ये पॉइंट क्लियर हो गया होगा। इसके बाद अब हम देखेंगे कि खाना बनता कैसे है टोटली। तो जो प्लांट होता है वो प्लांट की लीफ क्या करेगी, CO2 उसने एटमॉस्फेयर से लिया, सनलाइट भी ली सन से, ठीक है, वाटर उसको मिल गया रूट से। जैसे ही ये तीनों चीज़ें मिलती हैं तो वो रिलीज करता है ऑक्सीजन और ग्लूकोज। ग्लूकोज होता है C six H twelve O six की फॉर्म में, ठीक है। तो लीफ में ग्लूकोज बन चुका है और अब लीफ के थ्रू जो ये फूड बना है ये पूरे प्लांट में ट्रेवल करता है, और वो किसके थ्रू करता है, वो करता है फ्लोएम के थ्रू, ठीक है। तो ये हम दो पॉइंट देख चुके हैं important. Water and mineral xylem के थ्रू ट्रांसपोर्ट होता है उनका, और जो फूड बनता है लीफ में उसका ट्रांसपोर्ट होता है फ्लोएम की वजह से। और आपको ध्यान रखना है इस फोटोसिंथेसिस में इंपॉर्टेंट कुछ क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। फॉर एग्जांपल सबसे टॉप मोस्ट क्वेश्चन है हर एक एग्जाम का कि जो फोटोसिंथेसिस की रिएक्शन होती है उसमें हम जो ऑक्सीजन ऑब्टेन करते हैं वो हमें किस पार्ट से मिलती है, वो हमें CO2 से मिलती है या फिर वाटर से मिलती है। सो आंसर होगा वो हमें वाटर से मिलती है। क्यों मिलती है? क्योंकि वाटर जो होता है उसका फोटोलिसिस होता है। क्या होता है उसका? फोटोलिसिस होता है। फोटोलिसिस ऑफ वाटर मतलब वाटर का टूटना हाइड्रोजन और ऑक्सीजन में, और इसी फोटोलिसिस की वजह से हमें फोटोसिंथेसिस रिएक्शन में ऑक्सीजन ऑब्टेन हुई है। सो, आपको आई होप ये चारों पॉइंट्स क्लियर हो गए होंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी आपको पता चल गया होगा। आपके लिए एक फाइनल अनाउंसमेंट आज की ये है कि सभी टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ जुड़ जाइए वहाँ पे, और वहाँ पे आपको चैप्टर वाइज डेली जो पीडीएफ है नोट्स की वो अपडेट होती रहेंगी हर एक क्लास की सिक्स टू टेन तक। सो प्लीज़ वहाँ जाइए और उस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको वो पीडीएफ मिल सके। और यहाँ पे आपको पूरा उन पीडीएफ की एक्सप्लेनेशन मैं ऑलरेडी आपको करा ही रही हूँ movements. So without wasting any time हम देखने वाले हैं कि लोकोमोशन क्या होता है। लोकोमोशन एक एबिलिटी होती है एक ऑर्गेनिज्म की मूव करना from one place to another place. So locomotion क्या है? Ability to move from one place to other. Okay, so इसको हम बोलते हैं साइंटिफिक टर्म में लोकोमोशन। आप ये बताइए क्या प्लांट्स लोकोमोशन शो करते हैं? आई होप आपको ये टर्म का मीनिंग पता चलने के बाद पता हो गया, चल गया होगा कि plant do not show locomotion. So plants जो है ये शो नहीं करते हैं, वो सिर्फ अपनी ही प्लेस पे उनकी मूवमेंट होती है लीफ की, ब्रांचेस की, बट वो एक प्लेस से दूसरे प्लेस पे लोकोमोशन शो नहीं करते हैं। इसके बाद हम नेक्स्ट देखते हैं कि लोकोमोशन एक एनिमल कैसे कर सकता है। बाय वॉक, चल के, भाग के, रन करके, फ्लाई करके, उसके बाद स्विम करके, क्रीप करके, एटसेट्रा। सो ये कुछ वेज होते हैं लोकोमोशन करने के, ताकि आप एक जगह से दूसरी जगह पे शिफ्ट हो पाएँ। पार्ट स्टार्ट करते हैं जो कि हमें देखना है कि स्केलेटन क्या होता है। स्केलेटन जो होता है, जब बहुत सारी हड्डियाँ मिलके एक फ्रेमवर्क तैयार करती हैं और हमारी बॉडी को एक शेप प्रोवाइड करती हैं, उस चीज़ को हम बोलते हैं स्केलेटन। सो स्केलेटन क्या करता है, दो काम होते हैं स्केलेटन के। ये हमें हमारी बॉडी को शेप प्रोवाइड करता है और जो फ्रेमवर्क हमें शेप प्रोवाइड करता है उसी को हम क्या बोलते हैं, स्केलेटन बोलते हैं। उसके बाद हम देखेंगे कि जो हमारा स्केलेटन है वो बहुत सारी हड्डियों से, जॉइंट से बना हुआ है। सो, सबसे पहले हम देखने वाले हैं जॉइंट्स और उसके कुछ टाइप्स। सो जॉइंट्स के टाइप्स क्या-क्या होते हैं। अब जॉइंट्स क्या होता है, जॉइंट्स आपको अपनी बॉडी पे जिस पार्ट में विजिबल होता है कि हाँ यहाँ पे ये दो पार्ट एक दूसरे के साथ अटैच हो रखे हैं, जोड़ रखा है इनको, सो वहीं पे जॉइंट्स होते हैं और इन पार्ट्स को आप रोटेट कर सकते हैं, बेंड कर सकते हैं, मूव कर सकते हैं। ऐसी प्लेसेस को हम बोलते हैं कि हमारी बॉडी में यहाँ पे जॉइंट्स हैं। फॉर एग्जांपल ये जो हमारी फोर आर्म है, आपको यहाँ से दिख रहा होगा कि हमारी जो ये है और ये पार्ट है, ये दोनों एक दूसरे से अटैच है, तो यहाँ पे जॉइंट होता है, ठीक है। सो, और एक जैसे आप फोर आर्म है, यहाँ पे शोल्डर है, तो यहाँ पे जॉइंट होता है। सो आई होप आपको ये क्लियर हो गया होगा कि जॉइंट्स क्या होते हैं। अब हम स्किप करते हैं नेक्स्ट टाइप्स ऑफ जॉइंट्स पे, जो कि है ball and socket joint, second is pivotal joint, third is hinge joint and fourth is fixed joint. So ball and socket joint, जब दो बोन एक दूसरे में इतनी होलो होती है कि वो एक दूसरे के अंदर जब एंटर करती हैं तो वो चारों तरफ मूवमेंट को अलाउ करती हैं। सो मैक्सिमम मूवमेंट होती है बॉल एंड सॉकेट जॉइंट में, और ये इसका एग्जाम्पल होता है मेनली शोल्डर और जो हमारी फोर आर्म है वो। फॉर एग्जाम्पल हम अपनी आर्म को ऐसे रोटेट कर सकते हैं, ठीक है, forward and backward both direction में। सो, ये होता है बॉल एंड सॉकेट जॉइंट, जो कि इसमें कैपेबिलिटी होती है कि ये हर एक डायरेक्शन में मूव कर पाएगा। Next is pivotal joint. Pivotal joint में क्या होता है, जो मूवमेंट होती है वो फॉरवर्ड होती है, बैकवर्ड होती है, राइट होती है और लेफ्ट होती है। फॉर एग्जाम्पल जो हमारी नेक होती है और जो हेड होता है उसके बीच में पाइवटल जॉइंट मिलता है। सो नेक का एग्जाम्पल पाइवटल जॉइंट के अंदर जाता है। फॉर एग्जाम्पल आप ट्राई करना अपनी नेक को मूव करने की, forward, backward, right and left. So ये था pivotal joint. Next is hinge joint.
हिंज जॉइंट में अब मूवमेंट जो है कितनी रह पाती है, मूवमेंट कितनी होती है, सिर्फ इसमें होती है बैक एंड फोर्थ मूवमेंट। कैसी मूवमेंट होती है? Back and forth movement. Okay, अब ये क्या होता है, फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे ये एक पॉइंट है, ठीक है, इस पॉइंट से आप इसको समझिए, ये एक मनुष्य है जो इस पॉइंट से मूव करना शुरू हुआ है, ठीक है, ये ऐसे मूव किया, यहाँ तक आया, देन वापस इसने अपना रास्ता मोड़ लिया और देन अगेन यहाँ पे आ गया। सो, जहां से शुरू करना और उसी पोजीशन पे वापस आना, उस मूवमेंट को हम बोलते हैं बैक एंड फोर्थ मूवमेंट। सो ये किस में मिलता है? ये मेनली हमारी तीन जगह पे मिलता है, फिंगर्स में और एल्बो में और घुटनों में, नीज में, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल आप फिंगर्स देखिए, फिंगर्स यहाँ से मूव होंगी और वापस यहीं पे आएंगी। फॉर एग्जाम्पल ये ऐसे मूव हुआ एंड देन अगेन, ठीक है, तो हमारी ये मूवमेंट हुई बैक एंड फोर्थ। तो फिंगर्स में कौन सा जॉइंट मिलता है? हिंज जॉइंट मिलता है। उसके बाद एल्बो देखिए आप, ये एल्बो हमने यहाँ से मूवमेंट शुरू की है, यहाँ पे लेके आए, देन अगेन यहाँ पे। सो ये था बैक एंड फोर्थ मूवमेंट। ऐसे ही आप अपनी लेग को मूव करके देखिएगा, ग्राउंड से ऊपर की तरफ टच कीजिए हिप्स पे एंड देन अगेन उनको ग्राउंड पे लेके जाइए, तो वो होती है बैक एंड फोर्थ मूवमेंट जो कि हिंज जॉइंट की वजह से हो पाती है। और ये मेनली तीन जगह मिलती है, fingers, elbow and knees. Next पे हम चलते हैं फिक्स्ड जॉइंट। फिक्स्ड जॉइंट हमारा कहाँ पे मिलता है? जो हमारा अपर जो होता है वो हमारा फिक्स होता है, ऐसा जॉइंट है जो बिल्कुल फिक्स है, जिसमें कोई भी मूवमेंट नहीं होती है, movement is zero, totally zero. जैसे कि आप अपने नीचे वाले लोअर जो को मूव करके देखिएगा, वो मूव हो पाएगा, फिर आप ऐसे ही अपर जो को मूव नहीं कर पाएंगे। सो फिक्स जॉइंट कहाँ पे मिलता है? ये मिलता है अपर जो में। नेक्स्ट पॉइंट कि जब हमारा बर्थ होता है तो उस टाइम पे टोटल कितनी नंबर ऑफ बोन्स होती हैं, तो आपको ये क्वेश्चन पता होना चाहिए कि जब एक बच्चा जन्म लेता है तो उस टाइम पे जो टोटल नंबर ऑफ बोन्स होती हैं वो बर्थ के टाइम पे 305 होती हैं। और ये डाटा है एनसीईआरटी के बेस पे। सो, कहीं पे कुछ मिलेगा बट आपको फॉलो करना है एनसीईआरटी। सो एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग हमारी बॉडी में बर्थ के टाइम पे 305 हड्डियाँ होती हैं और आफ्टर बर्थ वो हड्डियाँ एक दूसरे के साथ फ्यूज़ करती हैं। फ्यूज़ का मतलब उनका मिलना, ठीक है। पहले हम बोलते हैं ना बच्चे की हड्डियाँ नाजुक होती हैं, हमें ऐसे पकड़ना चाहिए, ऐसे नहीं पकड़ना चाहिए। सो वो इसीलिए बोलते हैं क्योंकि इस टाइम पे इनकी जो हड्डियाँ होती है वो एक दूसरे के साथ फ्यूज़न के प्रोसेस में होती हैं। सो अडल्टहुड तक वो कितनी हो जाती हैं टोटल 206 हड्डियाँ हो जाती हैं। सो, हमारी बॉडी में टोटल बोन्स कितनी होती हैं अडल्टहुड में? 206 होती हैं और बर्थ के टाइम पे 305 होती हैं। And number of muscles, muscles मांसपेशियां कितनी होती हैं? तो वो होती हैं 650।
ठीक है, उसके बाद हम अब नेक्स्ट पॉइंट पे चलते हैं कि रिब केज क्या होता है। सो रिब केज क्या है? रिब केज है एक बॉक्स जिसमें बहुत सारे रिब्स का फ्यूजन हुआ हुआ है, जो कि हमारी जो चेस्ट बोन होती है और जो हमारी बैक बोन होती है उन दोनों को फ्यूज करके एक बॉक्स बनता है जिसको हम बोलते हैं रिब केज। और इसमें क्या होता है, चेस्ट बोन प्लस बैकबोन, इन दोनों को मिला के जो बॉक्स बनता है उसी को हम क्या बोलते हैं, रिब केज बोलते हैं। और टोटल नंबर ऑफ रिब्स कितनी होती हैं, 24 होती हैं। और इसीलिए टोटल पेयर्स कितने हो जाएंगे रिब्स के, तो 12 पेयर ऑफ रिब्स होते हैं हमारी बॉडी में, ये भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट हम देखते हैं कि शोल्डर बोन कहाँ पे है और कितनी है। सो टोटल दो शोल्डर बोन होती हैं। आप यहाँ पे टच करके विजिबल अपने, अ, शोल्डर पे टच करके देखिए, इन बोन्स को हम बोलते हैं शोल्डर बोन्स। तो कितनी शोल्डर बोन्स है टोटल, दो शोल्डर बोन्स हैं। नेक्स्ट एंड इम्पोर्टेंट क्वेश्चन, अ, काफ़ी एग्जाम में ये पूछा जाता है कि किस बोन की हेल्प से हम बैठ सकते हैं, एक मनुष्य किस बोन की हेल्प से बैठ सकता है, बैठने में जो हेल्प करती हैं उन बोन्स को हम क्या बोलते हैं, पेल्विक बोन्स। सो ये किस में हेल्प करती हैं, बैठने में, ठीक है, किस में हेल्प करती हैं ये बोन्स, बैठने में हेल्प करती हैं। पेल्विक बोन्स कौन सी बोन्स होती हैं, जो हमारे स्टमक के नीचे होती है और लेग्स के ऊपर होती है। तो स्टमक और लेग्स के बीच का जो हमारा बॉडी पोर्शन होता है उस पोर्शन को जो, अ, हड्डियां एनक्लोज करती हैं उसको हम क्या बोलते हैं, पेल्विक बोन्स बोलते हैं। सिर्फ आपको यही याद रखना है कि पेल्विक बोन्स की हेल्प से हम बैठ पाते हैं, ठीक है। ये था पेल्विक। स्कल क्या होता है ये हमें देखना है। स्कल जो हमारी खोपड़ी होती है उसको हम बोलते हैं। ये बहुत ही सारी हड्डियों से बना हुआ है और बहुत सारी हड्डियां मिलके जो है हमारे एक पार्ट को प्रोटेक्ट करती हैं और उसको हम बोलते हैं बोन, उसको हम बोलते हैं ब्रेन। सो खोपड़ी के अंदर क्या होता है, ब्रेन होता है, जो कि हमें हमारी ब्रेन को, अ, जो बाहर की इंजरीज हैं उनसे प्रोटेक्ट करने में हेल्पफुल रहता है। उसके बाद जैसा कि हमने देखा जो हमारा स्केलेटन है वो तीन चीज़ों से बना हुआ है, बोन से बना हुआ है। मोस्टली हम बोन्स देख चुके हैं जैसे कि पेल्विक बोन, शोल्डर बोन। उसके बाद हम ऑलरेडी टाइप्स ऑफ जॉइंट्स भी देख चुके हैं। अब हम देखेंगे कि कार्टिलेज क्या होता है। सो कार्टिलेज, अ, हमारे स्केलेटन में ही होता है और ये एक ऐसा पार्ट होता है जो हम, अ, उसको मूव कर सकते हैं, बेंड कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल हम हड्डी को अगर बेंड करेंगे तो वो टूट जाएगी, बट जो कार्टिलेज होता है वो बेंड करने पे टूटता नहीं है। ये एक फ्लेक्सिबल टिश्यू होता है और ये कहाँ पे मिलता है, हमारे अपर ईयर में मिलता है। कहाँ पे मिलता है, हमारे कान में मिलता है। फॉर एग्जाम्पल आप थोड़ा गौर कीजिएगा, जैसे कि ये यहाँ से मैंने ऐसे पकड़ा इसको and I fold it like this and then again I leave it, तो ये अपनी पोजीशन पे चला गया। सो, कान में क्या मिलता है? कार्टिलेज मिलता है और ये काफ़ी फ्लेक्सिबल टिश्यू होता है। नेक्स्ट हम थोड़ा सा देखते हैं मसल्स, हमारी मांसपेशियां कैसे काम करती है। सो, आपको ध्यान रखना है, एक हड्डी को अगर काम में लेना है तो उसके लिए हमारी बॉडी को दो मांसपेशियों की रिक्वायरमेंट होती है। तो ये पेयर में वर्क करती हैं और वर्क कैसे करती हैं? कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्सेशन प्रोसेस से। और एक बार कॉन्ट्रैक्शन होती है, एक बार रिलैक्सेशन होती है, उसके बाद ही बोन में मूवमेंट हो पाती है। सो
गुड इवनिंग एवरीवन, आज के इस सेशन में हम बॉडी मूवमेंट्स का हमारा जो चैप्टर, अ, कंटिन्यूस करने वाले हैं और ऑलरेडी दो पार्ट इस, अ, चैप्टर पे आ चुके हैं। सो, इस सेशन का ओपनिंग क्वेश्चन है आप सभी के लिए कि जब एक बच्चा, अ, पैदा होता है तो उस टाइम पे उसके अंदर कितनी हड्डियाँ होती हैं, नंबर ऑफ बोन्स, ठीक है। सो, अगर आपको इस क्वेश्चन का आंसर नहीं पता है तो लास्ट वीडियोस देखना मत भूलेगा और अगर पता है तो कमेंट सेक्शन में आंसर ज़रूर कीजिएगा। सो स्टार्ट करते हैं। ये है हमारा नेक्स्ट पार्ट जिसमें हम पढ़ेंगे कुछ एनिमल्स के इम्पोर्टेंट फैक्ट्स। सो स्टार्ट करते हैं अर्थवॉर्म से, ठीक है। सो आपको विजिबल होगा ये डायग्राम, इस तरह का कुछ अर्थवॉर्म होता है। उसके बाद जो अर्थवॉर्म होते हैं उनमें क्या हड्डियां होती हैं? उनमें हड्डियां नहीं होती हैं, सो नो बोन्स। उनमें सिर्फ मसल्स होती हैं और मसल्स की हेल्प से ही उनकी बॉडी जो है एक जगह से दूसरी जगह पे मूव कर पाती है। सो मसल्स क्या करती हैं? मसल्स एक बार एक्सटेंड होती हैं, मतलब एक बार बढ़ती हैं, और एक बार शॉर्टन होती हैं, एक बार छोटी होती हैं। तो उस तरह से इसकी बॉडी मूवमेंट होती है। इसके साथ साथ जो अर्थवॉर्म है वो एक सब्सटेंस रिलीज करता है जो कि चिपचिपा पदार्थ होता है, जिसको हम बोलते हैं स्लाइमी सब्सटेंस। और ये इसकी हेल्प स्नेल, स्नेल्स में आपको डायग्राम दिख रहा होगा, ये स्नेल का डायग्राम है। ये इसके ऊपर एक बड़ा सा जो है राउंडेड स्ट्रक्चर रखा हुआ है और यहाँ पे ये नीचे जो है इसका फुट बना हुआ है, यहाँ पे ये आईज हैं और यहाँ पे ये माउथ होता है। सो, जो ये, अ, राउंडेड स्ट्रक्चर होता है ना, बड़ा गोल गोल सा जो, अ, स्ट्रक्चर होता है, इसको हम क्या बोलते हैं? शेल बोलते हैं। और ये जो शेल होता है इसमें हड्डियाँ नहीं होती हैं, कोई भी बोन नहीं होती है। ये स्नेल का आउटर स्केलेटन कहलाता है। जैसे हमारी बॉडी में हम प्रीवियस में देख चुके हैं कि स्केलेटन हमें शेप प्रोवाइड करता है, हमारे अंदर जो है इनर स्केलेटन है, बट जो, अ, स्नेल होते हैं उनमें जो ये शेल वाला स्ट्रक्चर होता है इसको हम क्या बोलते हैं, ये इनका आउटर स्केलेटन होता है। और फिर आपके लिए नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि जो ये आउटर स्केलेटन है ये मूवमेंट में हेल्प करता है, तो नहीं, ये मूवमेंट में हेल्प नहीं करता है। स्नेल को अपनी फुट की हेल्प से इस शेल को जस्ट ड्रैग करना पड़ता है, खींच के लेके जाना पड़ता है, तो ये इसके ऊपर एक वेट की तरह होता है, कोई भी मूवमेंट में हेल्प नहीं करता है। सो ये था स्नेल के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स। नेक्स्ट है कि स्नेक, स्नेक आपको दिख रहा होगा, ये स्नेक है, आईज है, ये यहाँ पे इसका फन है और ये टेल है। तो स्नेक कैसे मूव करता है, तो स्नेक के फुट नहीं होते हैं, वो धरती पे रेंगता हुआ चलता है ना, ऐसे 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 चलता है। सो, तो किसकी हेल्प से चलता है, तो ये चलता है मस्कुलर फुट होता है इसमें। कैसा फुट होते हैं, मस्कुलर फुट की हेल्प से स्नेक जो है मूव कर पाते हैं। एंड इस सेशन को हम, अ, एक क्वेश्चन के साथ कंटिन्यू करते हैं। क्वेश्चन है कि जो गेट ऑफ एनिमल्स वाली बुक है वो किसने लिखी है। So question is gate of animals, ये एक बुक है, आपको कमेंट सेक्शन में बताना है कि ये किसने लिखी है, इसके राइटर कौन है। सो नेक्स्ट स्टार्ट करते हैं, दैट इज कॉकरोच, जो कि इस सेक्शन का लास्ट, अ, इम्पॉर्टेंट पार्ट है। सो, इसके बारे में हम कुछ फैक्ट्स देखने वाले हैं। अ, फैक्ट्स क्या है कि कॉकरोच क्या उड़ सकता है, अ, चल सकता है, फ्लाई कर सकता है, वॉक कर सकता है। तो हाँ जी, ये तीनों चीज़ें जो है कॉकरोच कर सकता है। इट कैन वॉक, ये वॉक कर सकता है, क्लाइंब मतलब चढ़ाई कर सकता है, एंड फ्लाई उड़ सकता है। सो, ये आपको क्लियर होना चाहिए। डायग्राम आप देख सकते हैं, कुछ ऐसा स्ट्रक्चर होता है कॉकरोच का। और उसके बाद इसमें कितनी पेयर्स ऑफ लेग्स होती हैं, तो टोटल 3 पेयर्स ऑफ लेग्स होती हैं, मतलब कि एक जोड़े में 2 लेग होंगी, तो मतलब जैसे हमारी 2 लेग्स हैं तो कॉकरोच की कितनी होती हैं, 6 लेग्स होती हैं। सो, ये था 3 पेयर्स ऑफ लेग्स। उसके बाद जो इनके विंग्स होते हैं ना, जो इनके विंग्स होते हैं, जैसे कि ये विंग्स है, ये यहाँ से इनकी ब्रेस्ट से अटैच होते हैं। सो, ये टोटल कितने होते हैं, ये होते हैं 2 पेयर्स ऑफ विंग्स। सो इनके भी 2 पेयर होते हैं, तो टोटल कितने विंग हो जाएंगे, 4 विंग्स हो जाएंगे।
आपके लिए इस सेशन का, अ, एंडिंग क्वेश्चन है कि जो हमारी मसल्स होती हैं, नंबर ऑफ मसल्स, वो एक अडल्ट में कितनी होती हैं। So try to answer this question and if you don't know then don't forget to watch the previous videos. Do
Uh, सबसे पहले मैं आपको एक इन्फॉर्मेशन देना चाहूँगी। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको Telegram channel का लिंक मिलेगा और हमारे Telegram channel का जो नेम है वो same as it is name है जो कि यूट्यूब चैनल का है। सो आप सर्च कर सकते हैं या फिर लिंक के थ्रू वहाँ पे हमसे जुड़ सकते हैं। Second point is, as we know that ये हमारे जो क्लास है, सेशन है, ये class 6 का जो एट्थ चैप्टर है बॉडी मूवमेंट्स का, उसके रिगार्डिंग में लास्ट पार्ट है। एंड सो हम ऑलरेडी 8 चैप्टर्स कंप्लीट आज करने वाले हैं और out of them first 5 chapters के जो नोट्स हैं, हैंड नीट, हैंड रिटन नोट्स, वो ऑलरेडी Telegram channel पर अपलोड हो चुके हैं। सो आप वहाँ पे जुड़िए और उनको जो है आप वीडियोस के बाद एज आ रिवीजन उनको फॉलो कर सकते हैं। सो ये थी इंफॉर्मेशन। थर्ड पॉइंट इज़, अभी मेरा, अ, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हुआ था, अ, D, DSSBTGTSCIENCE के, अ, थ्रू, जो कि डायरेक्टरेट ऑफ एजुकेशन ने कंडक्ट कराया था। सो उसका एक्सपीरियंस भी आप लास्ट की 2 वीडियोस में देख सकते हैं कि कैसे डीवी का प्रोसेस चलता है for your future, uh, for your future, ताकि आपको फ्यूचर में कोई प्रॉब्लम ना झेलनी पड़े। सो ये थे कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स, तो इन पे गौर कीजिएगा। अब हम इस क्लास का ओपनिंग सेशन कैसे करेंगे, एक क्वेश्चन के साथ करने वाले हैं। सो क्वेश्चन क्या है कि हमारी लॉन्गेस्ट बोन और स्मॉलेस्ट बोन कौन सी है हमारी बॉडी में। अगर आपको इस क्वेश्चन का आंसर पता है तो कमेंट सेक्शन में लिखिएगा, और अगर नहीं पता है तो जो ये बॉडी मूवमेंट्स वाला चैप्टर है उसके लास्ट वीडियोस ज़रूर देखिएगा, आपको उनमें पता लग जाएगा। सो स्टार्ट करते हैं बॉडी मूवमेंट्स का लास्ट, अ, पार्ट है ये, जिसमें हम बर्ड्स के बारे में डिस्कस करेंगे और फिश के बारे में डिस्कस करेंगे। सो बर्ड्स, बर्ड्स में क्या होता है, जो उनकी बोन्स होती हैं वो काफ़ी लाइट होती हैं, हल्की होती हैं। कोई चीज़ हल्की होगी तभी वो आसमान में उड़ पाएगी, राइट? इतना तो आपकी भी अंडरस्टैंडिंग होगी। और जो उनकी हड्डियाँ होती है वो होलो होती है, होलो मतलब खाली होती हैं। जो इनके हिंडलिम्स होते हैं ना, वो बोन कैसे, अ, मॉडिफाई हो जाती है, वो चलने के लिए और पर्चिंग करने के लिए। पर्चिंग मतलब बर्ड ऐसे किसी चीज़ पे टक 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 अपनी चोंच से मारना, उस चीज़ को हम बोलते हैं पर्चिंग। तो ये हिंडलिम्स का किसमें यूज़ करती हैं, वॉकिंग और पर्चिंग में।
नेक्स्ट इज फोरलिम्स। जैसे जो हम हैं वो किसमें मॉडिफाई हो जाते हैं, विंग्स में मॉडिफाई हो जाते हैं। नेक्स्ट इज शोल्डर बोन्स जो होती हैं बर्ड्स की काफ़ी स्ट्रॉन्ग होती है और ये स्ट्रॉन्ग होने की वजह से ही जो बर्ड में विंग्स होते हैं वो अप डाउन मूव कर पाते हैं। सो, जो मसल्स ऑफ फ्लाइट होती है ना, मतलब जो मसल्स उड़ने में हेल्प करती हैं उनको हम बोलते हैं मसल्स ऑफ फ्लाइट, जो कि ब्रेस्ट बोन के साथ अटैच रहती हैं और ये विंग्स की मूवमेंट में हेल्प करती हैं अप एंड डाउन करने में। सो, ये था बर्ड से related. Next and last fish. हमें मछली के बारे में देखना है कि मछली कैसे स्विम करती है इनसाइड वाटर, तो ये हम देखेंगे। सबसे पहले बॉडी शेप कैसी होती है, स्ट्रीमलाइंड बॉडी होती है फिश की। उसके बाद जो फिश है वो स्विम तैरती कैसे है पानी में, तो वो तैरती है, कुछ झटके लगते हैं जिसको हम बोलते हैं सीरीज ऑफ जर्क। और ये कैसे झटके होते हैं, जो बॉडी होती है ना फिश की, जैसे ये फ्रंट पार्ट है और ये टेल पार्ट है, ठीक है, तो जो टेल जो है इस साइड मूव करेगी तो ये वाला पार्ट इस साइड मूव करेगा, अगर टेल इस साइड मूव करेगी तो ये वाला पार्ट इस साइड मूव करेगा। सो इस चीज को हम बोलते हैं सीरीज ऑफ जर्क, मतलब ऑपोजिट डायरेक्शन में होना फ्रंट बॉडी का और टेल का, जिससे वो स्विम कर पाए पानी में। उसके बाद स्विम करते हुए उनको डायरेक्शन की भी जरूरत पड़ेगी कि किस डायरेक्शन में जाना है, साथ में अपना बैलेंस की भी जरूरत पड़ेगी। तो वो काम कौन करता है, फिश में फिन्स होते हैं। जो फिन्स होते हैं वो हेल्प करते हैं कि जब मछली तैरती है उस टाइम पे उनका बैलेंस बना रहे और वो उसको एक दिशा देता रहे। तो दिशा के लिए और बैलेंस के लिए हमें फिन्स की आवश्यकता होती है। सो ये था लास्ट पार्ट बॉडी मूवमेंट का। And do subscribe, do like and do share. हाँ जी, और लाइक तभी कीजिएगा अगर आपको वीडियो का कंटेंट पसंद आता है, लेक्चर्स पसंद आते हैं, वरना डिसलाइक कीजिए। एंड साथ में अपना फीडबैक भी देते जाइए that why you dislike it. Okay, have a good day.